Hello students, welcome to CUET Wallah। और आज के सेशन में मैं आपको बताने वाला हूं कि अभी BHU का नोटिफिकेशन आया है CUET UG admission के लिए कि आपको कौन कौन से कोर्सेज हम ऑफर कर रहे हैं और उनमें एडमिशन के लिए आपको कौन कौन से डोमेन सब्जेक्ट, कौन सी लैंग्वेज लेनी है, जनरल टेस्ट लेना है या नहीं है, वो सारा डिटेल और फिर कोर्सेज की फीस क्या रहेगी यूनिवर्सिटी में जब आप उनमें पढ़ेंगे, तो एवरीथिंग उन्होंने मेंशन करके दिया है। तो उसके रिगार्डिंग मैं आपको बता देता हूं कि किस तरह से ये हमारा एक इन्फॉर्मेशन बुलेटिन है, तो आप इसको अच्छे से रीड कर लेना, देख लेना कि आपको जो कोर्स चाहिए उसमें क्या क्या सब्जेक्ट्स की डिमांड है, कौन से टेस्ट देने हैं और क्या उनकी डिटेल्स है। तो इसमें देखो, ये हमारा आ गया BHU UG information bulletin 2023। इसमें आप जैसे पेज नंबर 3 पे जाओगे, ये पूरा इंडेक्सेस दिया आपको, जिस भी कोर्स के बारे में जानना हो, जो भी चैप्टर देखना हो। फिर उसके अलावा नीचे हम आते हैं इस पे, तो यहाँ पे हमें मेंशन किया हुआ है कि जो BA honours arts है उसमें मैक्सिमम इनटेक कितने हैं, तो वो सारे यहाँ पे मेंशन मिलेंगे आपको। जैसे अगर मैं इसकी बात करूँ BA honours arts की बात, तो यहाँ पे इनटेक मैक्सिमम की 765 है, 286 है, ये अलग अलग कैटेगरीज का है, ठीक है, मेल फीमेल वगैरह वो सारा हो गया। उसके अलावा ये और भी जो है कोर्सेज की रिगार्डिंग है। फिर नीचे आएंगे तो यहाँ पर भी मैक्सिमम इनटेक वगैरह इनके बारे में पूरा हमारा मेंशन रहेगा। फिर और मैं आगे आपको इसमें दिखाऊं तो यहाँ पे हमारी और डिटेल है कि स्पोर्ट्स की भी सीट्स वगैरह इसमें रिजर्व रहेगी। फिर आगे हमारा इसमें देखो, यहाँ पे आपको जो है ये डिटेल मिलेगी जो कि मैं आपको एक्सप्लेन करता हूँ। यहाँ पे हमें जैसे इस पे हम आ जाते हैं BA honours in social science, तो बता रहे हैं कि ड्यूरेशन 6 सेमेस्टर की होगी जो कि 3 इयर्स की रहेगी। उसके अलावा आपने 12th कर रखी हो, मिनिमम 50% मार्क हो, आपके अगर 12th में 50% से कम मार्क्स बने तो BHU आपको एडमिशन नहीं देगा। उसके अलावा बोला like BA honours in economics, maths and stats, इसमें आपको student must have studied maths as one of the subjects at high school. तो अगर आप जैसे इन तीनों में जाना चाहते हैं तो आपने 12th में मैथ्स पढ़ी हुई हो, ठीक है। तो ये अलग अलग हर एक कोर्स के लिए देखो अलग अलग क्राइटेरिया रहेगा। फिर एज आपकी 22 से ज़्यादा ना हो। फिर यहाँ पे हमें नंबर ऑफ सीट्स भी मेंशन किया हुआ है, ठीक है। तो ये हमारा इसका आप डिटेल वगैरह एक एक सब्जेक्ट का देख लोगे। जैसे यहाँ शास्त्री ऑनर्स के लिए, उसके लिए भी हमारा पूरा यहाँ पे डिटेल दिया हुआ है कि आपने क्या क्या पढ़ रखा हो, कौन कौन से आपको यहाँ पे इसमें ऑनर्स में अलॉटमेंट वगैरह मिलेंगे। फिर उसके अलावा यहाँ पे और भी नीचे हम जाएंगे तो यह जैसे बीकॉम आ गया तो कि 6 सेमेस्टर है। उसके अलावा आप बीकॉम जैसे फाइनेंशियल मैनेजमेंट इसमें कर रहे हो तब भी आपका जो 6 सेमेस्टर 3 ईयर्स है, 10+2 मतलब कि 12th कर रखी हो और उसमें जो आपने कम से कम ये आपने सब्जेक्ट ले रखे हो, लाइक कॉमर्स हो, economics, maths, computer science, finance, financial market, management, vocational courses, तो ये आपके सब्जेक्ट कम से कम हो और एज 22 से ज़्यादा नहीं। तो इस तरह से ये आपका जो है सारा सब कुछ दिया हुआ है। बीएससी ऑनर्स इन मैथ्स का भी दिया हुआ है। तो ये आप यहाँ पे एक बार रीड कर लोगे तो आपको आइडिया लग जाएगा कि आप BHU के उस कोर्स के लिए एलिजिबल है या नहीं है। मतलब कि आपने 12th में वो जो डिमांड कर रहे हैं कि आपने 12th में मैथ्स पढ़ रखा हो या फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी, क्या मांग रहे हैं ये, तो वो आपको पूरा डिटेल यहाँ मिल जाएगा। तो आपको आइडिया लग जाएगा कि आप उस कोर्स के लिए BHU में एलिजिबल है या नहीं है। ये चीज़ हो जाएगी बेटा। उसके बाद में आगे हम देखें तो ये इसी का ही चल रहा है अभी आगे, ठीक है। बीटेक का भी हो गया, लाइक डेयरी डिपार्टमेंट का, और उसमें फिर आगे हमारा मेंशन है मिनिमम एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया, ये भी सारा इन्हीं का चल रहा है। आगे जो मैं चीज़ आपको दिखाने वाला हूँ, इंपॉर्टेंट चीज़ देखो, ये है हमारा सबसे important chapter 4, that is details of examination. इसमें आपको क्या करना है, क्या क्या चीज़ ध्यान रखनी है कि देखो सिलेक्शन ऑफ डोमेन, जनरल या optional language for UG programme. जैसे सबसे पहले बेटा दिया BA honours in social science, तो इन्होंने यहाँ मेंशन किया हुआ है कि आपको सेक्शन 1A में एक लैंग्वेज लेनी है, या तो हिंदी या फिर इंग्लिश, तीसरी लैंग्वेज नहीं चलेगी, ठीक है, या तो हिंदी लेनी है या फिर English. And section 3 general test, तो आपको जो है एक लैंग्वेज लेनी है हिंदी या इंग्लिश में से और एक जनरल टेस्ट, किसके लिए, BA honours in social science. इसी तरह से ये शास्त्री का हो गया BA LLB। BA LLB की बात करूं तो यहाँ पे इन्होंने मेंशन किया है कि सेक्शन 1A में से या तो हिंदी लो या इंग्लिश से पेपर दो, ठीक है, एक लैंग्वेज लेनी है। फिर इन्होंने बोला है सेक्शन 2 लीगल स्टडीज का भी आपको जो है पेपर देना है। उसके अलावा सेक्शन 3 जनरल टेस्ट का भी देना है। तो इस तरह से ये हमारा सारे इन्होंने कोर्सेज का मेंशन किया। फिर मैं यहाँ पे बताऊं बीकॉम ऑनर्स, तो इसके लिए क्या बोला है कि सेक्शन 1 की तो जरूरत ही नहीं है कि आपको लैंग्वेज मत लो, चलेगा। सेक्शन 2 अकाउंटेंसी भी लेना है और बिजनेस स्टडीज भी लेना है, दोनों सब्जेक्ट लेने हैं, domain. And section 3 general test. तो हम एक पैटर्न यहाँ पे नोटिस कर रहे हैं कि सेक्शन 3 जनरल टेस्ट तो है ही है इसमें, और उसके लिए मैं आपको करवा ही रहा हूँ यहाँ पे करंट अफेयर्स की क्लास में ही आपको पूरा करंट अफेयर्स याद करवा रहा हूँ जो कि आपके एग्जाम में आ सकता है, वो सारा कोई मिस नहीं कर रहा हूँ। उसके अलावा मैथ्स और रीजनिंग में मैं आपको शॉर्ट ट्रिक दे ही रहा हूँ, क्योंकि हमें अभी तक हमने बोर्ड के लिए पढ़ा और बोर्ड के लिए हमें पूरा सॉल्व करना होता था, लेकिन यहाँ पे मैथ्स के सवालों को हम बोर्ड की तरह करेंगे तो पीछे रह जाएंगे, तो हमें वो नहीं करना है। हमें हर सवाल मैथ्स में और रीजनिंग में शॉर्ट ट्रिक से करना है कि 15 to 20 seconds में आंसर ले आए। तो उसके लिए मैं आपके साथ हूँ, आपको पूरा टाइमली सिलेबस आपका होपफुली अप्रैल एंड या मई फर्स्ट वीक तक अपन करवा लेंगे, फिर मैराथन भी करेंगे ताकि जो भी आप स्टूडेंट्स है CUET वाला के उन सबका सिलेक्शन श्योर हो जाए। तो सिमिलरली भी ये हो गया, फिर हमने बीकॉम का भी देख लिया। तो इस तरह से आप यहाँ पे जाके सब कुछ देख सकते हैं बेटा। बीएससी मैथ्स का हो गया ताकि सेक्शन 2 ही डायरेक्ट, सेक्शन 1 की लैंग्वेज की जरूरत ही नहीं है, ठीक है। फिजिक्स, केमिस्ट्री, मैथ्स और एडमिशन टू BHU, तो मतलब यहाँ पे जनरल टेस्ट नहीं है हमारा। फिर बायोलॉजी का हो गया तो यहाँ पे ये तीन डोमेन फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी हो गया। एग्रीकल्चर के लिए कि सेक्शन 2 से हमें ये तीन कॉमन, या तो फिजिक्स, केमिस्ट्री, मैथ्स ले लो, या पीसीबी ले लो, या बायोलॉजी, केमिस्ट्री एंड एग्रीकल्चर। फिर ये बीटेक है तो बीटेक इन डेयरी टेक्नोलॉजी, इसमें भी सेक्शन 2 से ये हमें लेना है, ठीक है। लेकिन एक चीज याद रखना, चलो यहाँ पे सेक्शन 2 ही मेंशन है कि आपने सेक्शन 2 से ले लिया, लेकिन हम श्योर नहीं है ना कि हमारे क्या मार्क्स आएंगे, कितना क्या रहेगा। तो इसलिए मैं आपको यही सजेस्ट करूंगा कि आप जो है एक लैंग्वेज जरूर ले लेना, हिंदी या इंग्लिश, एक ले लेना जिसमें भी आप कंफर्टेबल है। अगर आप हिंदी में कंफर्टेबल है हिंदी ले, इंग्लिश में कंफर्टेबल है इंग्लिश ले, मॉक टेस्ट वगैरह भी आपको मिल जाएंगे।
और आप डोमेन सब्जेक्ट अकॉर्डिंगली जो आप अभी 12th में पढ़ रहे हो वो सारे ले लो। अगर आपको स्विच करने का या कोई आपको लग रहा है कि इजी सब्जेक्ट है, ये इजी डोमेन है, वो भी आप ले सकते हो, ठीक है। और जनरल टेस्ट दे देना ताकि आप हर एक जो भी हमारा कोर्सेज है मैक्सिमम जितना हो सकता है उनके लिए हम एलिजिबल हो जाए। तो ये यहाँ पे हमारा सारे कोर्सेज के लिए डिटेल रहेगा। आप इस नोटिफिकेशन के थ्रू पूरा इसको स्टडी कर लोगे तो अपने कोर्सेज के लिए, ठीक है, ताकि आपको इसमें पूरी क्लैरिटी मिल जाएगी और आपको कहीं कोई डाउट नहीं रहेगा। यहाँ पे ये फिर आगे फीस वगैरह का भी बताया हुआ है कि हमारी कोर्स की जो फीस रहेगी वो क्या रहेगी। जैसा कि ये गवर्नमेंट कॉलेज है तो काफ़ी फीस कम लगेगी और आपके पेरेंट्स पे भी बहुत कम बर्डन पड़ेगा। तो अच्छे से मेहनत करेंगे हम, BHU भी क्रैक करेंगे, DU भी क्रैक करेंगे, क्योंकि सबसे ज़्यादा कट ऑफ किसकी जाती है, सबसे ज़्यादा DU की जाती है जनरली। तो DU, BHU, JNU हम सारा क्रैक करेंगे यहाँ पे, ठीक है। तो I hope कि आपको क्लैरिटी मिल गई है कि आपको BHU के एडमिशन के लिए कौन कौन से कोर्सेज में क्या क्या एलिजिबिलिटी है, तो वो आप रीड करके उस अकॉर्डिंग ही अपना फॉर्म फिल करना। जल्दबाजी अभी नहीं करनी है, आराम से आप जो है हफ्ता 10 दिन अभी ले लो, उसके बाद फिल कर लेना। So that's it about the BHU CUET UG 2023 notification. Thank you so much.